नमस्कार, आप देख रहे हैं News24 आपके साथ मैं हूँ रवि ठाकुर। केंद्रीय मंत्री के घर हत्या का CCTV अब सामने आ गया है। हत्या के दिन सुबह चार बजकर आठ मिनट पर घर में दिखा विनय, किसी के बुलाने पर कमरे में विनय गया था। वीडियो में शोर सुनकर उठता है और अजय रावत वापस लौटने पर गोली मारकर देखिए वहाँ पर यह हत्या कर, कर दी जाती है। जिस कमरे में वारदात हुई है वहाँ का CCTV, वापस लौटने पर ही गोली मारकर हत्या। बड़ी खबर, CCTV सामने आने के बाद एक के बाद एक कई खुलासे सामने आ रहे हैं। पुलिस का बयान है, जुआ और शराब पार्टी के दौरान झगड़ा हुआ था, जिसके बाद ये पूरी वारदात सामने आई थी। वीडियो में शोर सुनकर देखिए किस तरह से ये पूरा CCTV फुटेज आप देखिए, इस फुटेज से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से वो तमाम लोग वहां पे जुआ पार्टी चल रही थी, शराब पार्टी चल रही थी पुलिस के मुताबिक, लेकिन शोर सुनाई देता है तब ये विनय वापस जाता है और वापस लौटता है। लेकिन पूरी वारदात को लेकर एक के बाद एक नए खुलासे अब सामने आ रहे हैं। लखनऊ में केंद्रीय मंत्री के आवास पर यह हत्या हुई थी। भाजपा का कार्यकर्ता था Vinay Shrivastav, दोस्तों में किसी बात को लेकर झगड़ा वहां पे हुआ था। पुलिस का कहना है कि झगड़े के दौरान ही इस वारदात को अंजाम दिया गया, ये हत्या हुई, एक्सीडेंटली ये मर्डर हुआ। लेकिन अब ये CCTV सामने आया है और CCTV आने के बाद कई तरह के सवाल जो हैं वो सामने आए हैं। इस पूरे मामले पर पुलिस ने क्या कुछ कहा है सुनिए।
विनय था, अजय रावत था, अंकित था और शमीम था। उसी दौरान इन लोगों ने काफ़ी शराब का सेवन करा हुआ था। उसी दौरान में विनय ने झगड़ा किया इस बात को लेकर के कि वो बारह हज़ार के करीब में जो है पैसे हार गया था। उसी को लेकर के उसने लड़ाई करी इन, इन अंकित के साथ में स्पेसिफिकली, क्योंकि उसने गेम बंद करवा दिया था। तो उसको लगा कि अब मैं जीतने वाला हूँ, तब इन्होंने गेम बंद कर दिया तो मेरे मेरे को जो है हार का कारण अंकित है। तो उसी के बीच में इनके बीच में हाथापाई हुई। वहाँ पे एक पलंग पड़ा था, उसमें तकिए के नीचे लाइसेंसी रिवॉल्वर थी। आ, उस लाइसेंसी रिवॉल्वर को जो है अंकित ने और इन तीनों ने मिल करके उसमें से फायर किया और इससे जो है Vinay Shrivastav के सर में गोली लगी और उसकी मृत्यु हो गई।
आपको बता दें कि CCTV सामने आने के बाद कई तरह के सवाल जो हैं वो अब उठना शुरू हो गया। अगर झगड़ा हुआ तो वहां बाहर सो रहा अजय रावत क्यों नहीं उठा, ये पहला सवाल जो उठा रहे हैं CCTV सामने आने के बाद। वहीं दूसरा सवाल आपको बता दें, पुलिस का कहना है कि मर्डर आधी रात हुआ, जबकि CCTV में सुबह चार बजकर आठ मिनट तक Vinay Shrivastav जिंदा था। तो पुलिस की थ्योरी कुछ और कह रही है, CCTV फुटेज यहां पे कुछ और कह रही है कि आधी रात को मर्डर हुआ, लेकिन सुबह चार बजकर आठ मिनट तक विनय साफ तौर से नजर आया। मंत्री Kaushal Kishore के मुताबिक उन्हें हत्या की जानकारी सुबह पांच बजे के बाद मिली। मंत्री जी को एक घंटे बाद क्यों सूचना दी गई? जब मर्डर हुआ तब सूचना क्यों नहीं मिली? एक घंटे बाद यह सूचना दी गई।
वहीं अगला सवाल आपको बता दें, पुलिस के मुताबिक दूसरी तरफ लगा कैमरा खराब है। सवाल है कि बगल का CCTV काम कर रहा है तो दूसरी साइड वाला कैसे और कब से खराब हुआ? यानी एक CCTV काम कर रहा है तो दूसरा CCTV खराब था या खराब किया गया, ये अपने आप में कई ऐसे सवाल है जिनके जवाब मिलना अभी बाकी है। पुलिस के मुताबिक शराब पार्टी और जुआ चल रहा था, लेकिन CCTV में ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। तो क्या पुलिस ने इस पूरे मामले में झूठ बोला है? CCTV फुटेज ये उसी रात का है। पुलिस की थ्योरी के मुताबिक शराब पी रहे थे तो ग्लास कहां है, जुआ खेल रहे थे तो ताश के पत्ते कहां हैं? क्यों? चलिए इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी अशोक तिवारी का। अशोक, अब इस पूरे मामले पर सबसे पहले पुलिस ने अपना बयान दिया और एक थ्योरी दी और उसके बाद ये CCTV फुटेज सामने आया और इस CCTV फुटेज के सामने आने के बाद कई सवाल खड़े होते हैं। जो पुलिस ने थ्योरी दी है कि जुआ खेल रहे थे, शराब खेल रहे थे, लेकिन ऐसा तो कुछ नजर नहीं आ रहा है। क्या कुछ सामने आया है इस CCTV के आने के बाद?
देखिए, दरअसल जहां पर ये पूरा घटनाक्रम घटित हुआ था, यानी जिस कमरे में Vinay Shrivastav की गोली मारकर हत्या की गई थी, ये CCTV फुटेज उस कमरे का नहीं है बल्कि बाहर वाले कमरे का बताया जा रहा है। इस CCTV फुटेज में आप साफ तौर पर देख पाएंगे कि जब नीचे जमीन पर अजय आपको सोते हुए नजर आ रहा होगा, कुछ आहट होती है, उसके बाद वो उठकर उठकर बैठता है और बाद में लेट जाता है और Vinay Shrivastav की आवाजाही आपको इस CCTV फुटेज में साफ तौर पर नजर आ रही होगी। दरअसल जो बात कही जा रही है बार बार कि जिस कमरे में पूरा घटनाक्रम घटित हुआ उसमें आखिरकार CCTV क्यों नहीं था, तो इस बाबत एक सवाल Kaushal Kishore जो केंद्रीय मंत्री हैं उनसे पूछा गया था, तो उन्होंने कहा था घर के अंदर CCTV फुटेज नहीं लगाया जाता है आमतौर पर, बाहर के हिस्सों में सिक्योरिटी के लिहाज से CCTV फुटेज लगाए जाते हैं। तो जहां पर यह घटनाक्रम घटित हुआ था उस घर में बाहरी हिस्सों पर CCTV फुटेज, CCTV लगे हुए थे, उसकी तस्वीरें पुलिस ने जब्त की थी, वहां का डीवीआर पुलिस ने अपने साथ लिया था। और इसके अलावा ये बाहर का जो कमरा है जिसको बैठका बताया जा रहा है, जहां पर आप अजय रावत को सोते हुए देख पा रहे होंगे और इसके अलावा Vinay Shrivastav की आवाजाही देखने को मिल रही होगी। तो इतना जरूर है कि ये ब-, ये सबसे पहला CCTV फुटेज है जो इस हत्याकांड के बाद सामने आया है। अब रही बात पुलिस की पड़ताल की, तो पुलिस ने जिस दिन ये पूरा हत्याकांड हुआ था ठीक उसी दिन शाम को सात बजे बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खुलासा किया था और ये कहा था कि Vinay Shrivastav तकरीबन बारह हजार रुपए जुआ खेलने के दौरान हारा था और उसी दौरान किसी बात को लेकर उनकी कहासुनी हुई और हाथापाई हुई, जिसके बाद तकिए के नीचे जो पिस्टल रखी हुई थी जो कि विकास किशोर के नाम पर है, जो Kaushal Kishore के बेटे हैं, उस पिस्टल से विनय, जो विनय थे उनके ऊपर फायर किया गया और उनकी वहीं पर मौत हो गई। बाद में सिलसिलेवार तरीके से तमाम सारे लोगों को सूचना दी गई और पुलिस के आला अधिकारी भी वहां पर पहुंचे थे। तो इतना जरूर है कि इस पूरे घटनाक्रम को लेकर अभी तक जो मृतक है Vinay Shrivastav, उनके परिवार वालों की तरफ से भी कोई आरोप खुलकर सामने नहीं आया है। शुरुआती दौर में तीन लोगों के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज करने के लिए एक तहरीर दी गई थी, जिसमें कहा गया था कि साजिशन मेरे परिवार के Vinay Shrivastav की हत्या की गई है।
ठीक है,
तो ठीक उसी दिन पुलिस की तरफ से अंकित, अजय और जो शमीम बाबा, इन तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया था। उन लोगों ने अपना जुर्म कबूल भी किया था। लेकिन इतना जरूर है कि जैसे जैसे ये जांच आगे बढ़ेगी, अगर इस तरह के और भी CCTV फुटेज सामने आते हैं तो वो कहीं ना कहीं तफ्तीश जो होने हो रही है लगातार इस पूरे मामले को लेकर, उसमें अभी और आगे कदम बढ़ाती हुई नजर आएगी।
बिल्कुल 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 अशोक, सवाल ये भी है, सवाल ये भी है कि कई और CCTV फुटेज अभी सामने हो सकते हैं जो सामने नहीं आ रहे हैं, क्योंकि अभी सिर्फ एक CCTV फुटेज आया है और इस फुटेज के आने के बाद पुलिस की थ्योरी पे सवाल उठ रहे हैं। प्रशांत गुप्ता हमारे साथ बने हुए न्यूज रूम से। प्रशांत, आपसे मैं जानना चाहूंगा, एक CCTV फुटेज सामने आया है, विनय बाहर जा रहा है और फिर अंदर वापस लौट रहा है, और इस छोटे से CCTV फुटेज ने पुलिस की थ्योरी पे काफी गंभीर सवाल उठा दिए हैं।
देखिए, पहले तो यह था कि टाइमिंग को लेकर एक सवाल उठा, क्योंकि ये कहा गया था कि देर रात में ये हत्या हुई है, लेकिन अगर ये बात करें तो ये सुबह की घटना है और मंत्री Kaushal Kishore ने बोला था कि लगभग उनको सवा पाँच, साढ़े पाँच बजे सूचना मिली। तो अगर हम ये देखें टाइमिंग CCTV फुटेज का, तो ये चार बज के आठ मिनट सुबह का है और यहाँ पर एक सवा घंटे का गैप है। तो एक सवा घंटे देर सूचना क्यों मिली, इतनी देरी क्यों हुई Kaushal Kishore जी तक सूचना पहुंचाने में? क्या वहां पे जो लोग मौजूद थे, जो, जो अजय रावत बाहर सो रहा है, क्या उसने फोन करके किसी को सूचना नहीं दी, या बाकी के जो तीन लोग थे उन्होंने एक सवा घंटे में ऐसा क्या काम किया, क्या सबूतों को नष्ट करने की कोशिश की गई? क्या जो विकास किशोर है, जो कि Kaushal Kishore के बेटे हैं, उनको फोन करके सूचना दी गई थी कि नहीं दी गई थी? इन तमाम पहलुओं पर अभी तक पुलिस ने कोई बात नहीं कही। दूसरी बात यह आती है कि पुलिस की थ्योरी है कि वहां पर शराब पार्टी चल रही थी, जुआ खेला जा रहा था, तो वो शराब की बोतल कहाँ है, वो ताश के पत्ते कहाँ हैं? उन ताश के पत्तों पे अगर जुआ, जुए में अगर विनय सक्सेना हारा था तो विनय सक्सेना के फिंगरप्रिंट्स होंगे। वो ताश अगर खेला जा रहा था, वहां पे ताश के पत्ते चल रहे थे और जुआ चल रहा था, तो वो उसके उस ताश के पत्तों पे फिंगरप्रिंट्स होने चाहिए उन तमाम लोगों के जो कि उस जुए पार्टी में या शराब पार्टी में शामिल थे। वहां पे गिलास भी होंगे, उस गिलास में किन किन लोगों के निशान थे। ये तमाम वो चीजें हैं जो कि सवालों के घेरे में खड़ी करती हैं। CCTV फुटेज ये भी बताया जा रहा है कि दूसरी तरफ एक और CCTV कैमरा लगा हुआ है, लेकिन ये बताया गया, ये सूत्रों के हवाले से हमें मालूम पड़ा है कि वो CCTV काम नहीं कर रहा था। तो पुलिस ने जानने की कोशिश की कि आखिर वो CCTV कब से काम नहीं कर रहा है, किस दिन तक उसमें रिकॉर्डिंग हुई है, किस समय तक रिकॉर्डिंग हुई है, या ये वो जानबूझकर खराब किया गया है, क्योंकि उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो कि खुलकर सामने आ सकती हैं। अगर वो CCTV अमूमन मान लीजिए कि 10 दिन पहले तक रिकॉर्डिंग हुई तो डीवीआर की फुटेज से ये क्लियर हो जाएगा कि 10 दिन पहले CCTV बंद था। अगर ये दूसरा CCTV अगर बंद है, क्योंकि उससे वो तस्वीरों में बहुत कुछ साफ हो सकता है। जिस तरह से अजय रावत चौंक के उठा है, ये क्लियर हो जाता है कि सुबह चार बज के आठ मिनट के आसपास ही ये वारदात का समय है जब ये घटना हुई है। तो ये फॉरेंसिक तौर पे अगर फॉरेंसिक जांच की बात करें तो इसमें बहुत सारे नए खुलासे और हो सकते हैं और इसीलिए सवालिया निशान उठते हैं कि एक डेढ़ घंटे की जो गैप है, Kaushal Kishore की खुद की ये बाइट है, मीडिया कैमरे को आकर, कैमरे के सामने आकर उन्होंने बोला कि उन्हें सुबह लगभग सवा पाँच, साढ़े पाँच बजे पता चला, वो घटना के स्थल पर पहुंचे और तुरंत उन्होंने डीसीपी को सूचित किया। तो आखिर ये जो गैप है एक डेढ़ घंटे का, वो गैप क्यों आ रहा है? क्योंकि ये पहले ये बात कही गई थी कि लगभग दो ढाई बजे के आसपास ये हत्या हुई है, लेकिन अब अगर हम बात करें तो सुबह चार बजे तक विनय सक्सेना जिंदा था।
सुबह करीब चार बज के आठ मिनट के आसपास यह घटना होती है। तो क्या अगर ये पुलिस कह रही है कि उससे पहले झगड़ा हुआ है, विनय सक्सेना के भाई ने भी आरोप लगाया कि शर्ट फटी हुई थी, सिर पे चोट के निशान थे, तो अगर पहले झगड़ा हुआ था तो जो अजय रावत वहां पे सो रहा है वो क्यों नहीं उठा था? उसने झगड़े की झगड़े की बातचीत की या आवाज जो है वो क्यों नहीं सुनी? क्योंकि अगर मार पिटाई हुई होगी विनय सक्सेना के साथ में तो उसकी गाली गलौज, उस, उसकी लड़ाई की जो आवाजें होती है वो भी सामने आई होगी, तब उस समय अजय रावत क्यों नहीं उठा था? और एकदम एकदम जो अगर हम CCTV फुटेज देखेंगे तो अचानक से अजय रावत उठता है, इसका मतलब है वो गोली की आवाज सुनकर उठा था, यानी कि कुछ ना कुछ ऐसा और हुआ है जो कि अभी तक पुलिस के पुलिस ने सामने नहीं रखा है। भले ही उसने खुलासा कर दिया हो, गिरफ्तारी कर ली हो, लेकिन अभी भी कई ऐसे पहलू हैं, कई ऐसे सवाल हैं जिस पर से पर्दा उठना बाकी है।
हम्म ठीक है अशोक, क्या ये माने, क्योंकि ये मामला काफी हाई प्रोफाइल है, एक मंत्री के घर पर मर्डर हो जाता है, पुलिस ने जिस तरह से ये थ्योरी दी है, कहानी दी है कि चार दोस्त थे, आपस में शराब खेल रहे थे, जुआ खेल रहे थे, किसी बात को लेकर कहा सुनी हुई और फिर हत्या हो गई, लेकिन जिस तरह से CCTV फुटेज दिख रहा है उसमें कोई झगड़ा तो नजर नहीं आ रहा है। एक शख्स जो सोया हुआ है वो कुछ देर बाद उठ जाता है और विनय वापस लौटता है। क्या कहानी समझ आ रही है इस CCTV फुटेज से आपको?
देखिए, अभी जो जानकारी मिली है उस लिहाज से पहली बात तो ये एक बार फिर कंफर्म कर देता हूं कि ये CCTV फुटेज उस कमरे का नहीं है जहां पर Vinay Shrivastav की गोली मारकर हत्या की गई या Vinay Shrivastav की हत्या हुई। ये CCTV फुटेज दूसरे कमरे का बताया जा रहा है, यानी वो बाहरी कमरा जहां पर जिसको बैठका कहा जाता है, वहां का ये CCTV फुटेज फिलहाल बताया जा रहा है और उसमें अजय आपको जमीन पर लेटे हुए नजर आ रहे होंगे। Vinay Shrivastav की आवाजाही दो बार इस पूरे फुटेज में चंद सेकंड का ये फुटेज है जिसमें आप साफ तौर पर देख पा रहे होंगे। दूसरी बात जो आपने कही कि पुलिस की थ्योरी, जब उस दिन देर शाम सात बजे पुलिस की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और यह कहा गया कि ये पूरा घटनाक्रम शराब, जुए और पैसे के को लेकर कहासुनी शुरू हुई, वो दोबारा जुआ खेलना चाहता था लेकिन उस पर वो लोग राजी नहीं थे, बहुत ज्यादा शराब के नशे में थे वो लोग, तो उसके बाद उनके बीच हाथापाई हुई और आनन फानन में तकिए के नीचे रखी हुई पिस्टल को निकालकर अब जो Vinay Shrivastav मृतक है उन पर गोली से फायर कर दिया गया, जहां पर उनकी मौत हो गई। लेकिन इतना जरूर है कि इस पूरे घटनाक्रम में, चूंकि जो बात मैंने अभी आपको पहले भी बताई कि ये पहला CCTV फुटेज है जो इस पूरे हत्याकांड के बाद आज सामने आया है, तो ये हो सकता है कि घर के जो का दूसरा दूसरा हिस्सा है जहां पर दूसरे कमरे भी हैं, चूंकि वो घर काफी बड़ा है, मैं खुद वहां पर कवर करने गया था, तो वो घर काफी बड़ा है, तो हो सकता है कि अभी कुछ और CCTV फुटेज पुलिस खंगाल रही हो जिसके आधार पर पूरी तफ्तीश को आगे बढ़ाया जाए।
ठीक। ठीक है।
एक बात इसमें और एड ऑन कर देता हूं कि जो विकास किशोर, Kaushal Kishore के बेटे हैं, उनके लाइसेंस के निरस्तीकरण की प्रक्रिया भी पुलिस ने पिछले दिनों शुरू की थी और यह दावा किया जा रहा है कि जल्दी उसको भी पूछताछ के लिए पुलिस बुला सकती है। तो अभी फौरी तौर पर चूंकि घटनाक्रम बहुत बड़ा था।
ठीक है अशोक, ठीक है, साफ तौर से साफ तौर से CCTV फुटेज आने के बाद कई सवाल हैं जिनके जवाब मिलना अभी बाकी है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का तमाम जानकारी के लिए।